सो हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे अपना pharmaceutics का चैप्टर 24.2, जहां हम डिस्कस करेंगे आपसे ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस डिटेल में। इसका पार्ट वन देखिए हम अपने चैनल पर पहले ही अपलोड कर चुके हैं। उसमें हमने बताया था कि कितने तरह डिफरेंट तरह की ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस होती हैं, जिसमें ड्रॉप्स होती हैं, ऑइंटमेंट्स वगैरह होते हैं, तो वो सब हमने डिस्कस किया था। Formulation कंसिडरेशन हमने बताई थी कि कितनी Viscosity वगैरह होनी चाहिए Eye Drops की, वो सब हमने डिस्कस किया था अपने पार्ट फर्स्ट में, तो वो आप ज़रूर देखें अगर अभी तक आपने नहीं देखा है। आज हम डिस्कस करेंगे देखिए ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन में Eye Drops की Formulation, Eye Drops किस तरह से Formulation, क्या क्या उसमें इंग्रेडिएंट लगते हैं बनाने में, मेथड ऑफ प्रिपरेशन किस तरह से प्रिपेयर की जाती है Eye Drops, अच्छे से डिस्कस करेंगे। वीडियो अगर बच्चों अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम अपने चैनल पर बहुत सारे pharma से pharma related updates, pharmacy videos, MCQ tutorials और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव जानकारियाँ आपके लिए लाते रहते हैं, तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं करके। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। तो बच्चों सबसे पहले देख लेते हैं Eye Drops होती क्या हैं। Eye Drops ऐसी प्रिपरेशंस होती हैं, लिक्विड प्रिपरेशंस होती हैं, जिनको कहाँ क्या किया जाता है, surface of the eye, eye के सरफेस में डाला जाता है, इंस्टॉल किया जाता है ड्रॉप बाय ड्रॉप। क्या कैसे डाला जाता है, कुछ ड्रॉप्स डाली जाती हैं या कुछ एक सिंगल ड्रॉप भी डाली जाती है। कभी कभार देखा होगा आपने आई में कि एक ड्रॉप ही डाल रहे हैं, या कभी कभार डॉक्टर बोलते हैं दो से तीन ड्रॉप डालने के लिए आई में। तो इस तरह की ये लिक्विड प्रिपरेशंस होती हैं। यहाँ आप आई का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, आई ड्रॉप के आई के यहाँ पर आप देख रहे हैं ये क्या होती है, ये लेक्रिमल, यहाँ पर लेक्रिमल सैक होती है, ये होती है नेजो लेक्रिमल डक्ट। बहुत बार आपने देखा होगा कि जब भी कोई आई ड्रॉप अपने अपनी आंख में डालते हैं तो वो आपकी नाक से होते हुए, नाक से आपका पानी के फॉर्म में Eye Drops निकल जाती हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि इस डक्ट के थ्रू आपकी जो आई ड्रॉप है वो ट्रेवल करके आपके नेसो लैक्रिमल डक्ट के थ्रू ट्रेवल करके आपके नोज से बाहर निकल सकती है। तो इसलिए आंखों को ऊपर उठा के रखना चाहिए जब तक कि आई ड्रॉप अच्छे से पूरी ही आई में स्प्रेड ना कर जाए, ना ना हो जाए। फिर क्या मतलब बताया गया है यहाँ पर देखेंगे कि यूजुअली Eye Drops में क्या होती है, किस तरह की ड्रग्स होती हैं। जब हमारी आंखों में किसी तरह का इन्फेक्शन होता है तो डॉक्टर देते हैं antiseptic Eye Drops जो कि जो कि उस तरह के इन्फेक्शन को ठीक कर पाएँ। Anti-anaesthetic Eye Drops दी जाती हैं जब ऑपरेशन वगैरह कर रहा करा जा रहा होता है आई का तब। anti-inflammatory, अगर किसी तरह की सूजन आ गई है आई में तो anti-inflammatory ड्रॉप्स दी जाती हैं। Mydriatic एंड miotic properties के लिए भी दी जाती हैं Eye Drops. ये क्या होती है mydriatic एंड miotic properties को हम आगे अपने आने वाली स्लाइड में अच्छे से देखेंगे। तो बच्चों आई ड्रॉप Formulation की अगर बात करें कि किस किस चीज़ों से Formulation कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल में लाई जाती हैं आई ड्रॉप बनाने के टाइम पे। तो सबसे पहले आती है Drug. जिस भी काम के लिए आई ड्रॉप को प्रिस्क्राइब किया जा रहा है, जिस भी इफेक्ट के लिए, तो वो Drug के कारण होता है, चाहे वो antiseptic इफेक्ट हो, चाहे एनेस्थेटिक इफेक्ट हो, चाहे किसी भी तरह का इफेक्ट हो, तो Drug होती है मेन। फिर होते हैं Preservative, किसी भी तरह की microbial ग्रोथ ना हो जाए हमारी आई ड्रॉप में तो उसमें Preservatives ऐड किए जाते हैं। फिर क्या होता है, Sterilization किया जाता है उसका। एक एक स्टेप जो है देखिए अच्छे से डिस्कस करेंगे आने वाली स्लाइड्स में, अभी सिर्फ पॉइंट्स देख लीजिए आप। आइसोटोनिसिटी रेगुलेटर ऐड किए जाते हैं आइसोटोनिक बनाने के लिए प्रिपरेशन को हमारे लैक्रिमल फ्लूइड से। बफर्स ऐड किए जाते हैं और क्या ऐड किया जाता है, Viscosity रेगुलेटर्स ऐड किए जाते हैं, Viscosity प्रॉपर हो हमारी आई ड्रॉप की इसलिए। Container, प्रॉपर Container होते हैं उसको सेल करने के लिए, and label, proper label conditions होती हैं। तो ये सारी ही रिक्वायरमेंट्स होती हैं एक अच्छी आई ड्रॉप प्रिपरेशन की। अब वन बाय वन करके सबको हम डिस्कस करते हैं। तो Formulation के देखिए वन बाय वन बात करेंगे। आपने देखा होगा जब भी आप Eye Drops वगैरह लेने जाते हैं कहीं भी, तो बहुत सारे अलग-अलग तरह की Eye Drops होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि उनमें अलग-अलग तरह के Drug मिले होते हैं जिस भी इफेक्ट के लिए उसको प्रिस्क्राइब किया जा रहा है। Antiseptic जैसे हमने बताया किसी तरह का इन्फेक्शन है, इन्फ्लामेटरी अगर किसी तरह की सूजन वगैरह आ रही है। Mydriatic and miotic I think बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। तो देखिए mydriatic, आप जब ब्राइट लाइट में जाते हैं तो क्या होता है, आपका प्यूपल जो है वो कंस्ट्रिक्ट हो जाता है, इस तरह से छोटा हो जाता है आपका प्यूपल। जब आप लो लाइट में जाते हैं, किसी अंधेरे कमरे में जब आप एंटर करते हैं रात को, तो आपका प्यूपल ये देख रहे हैं क्या हो गया, ये डायलेट हो गया है। तो ये तो आपको एक जनरल फॉर्म में हमने बताया कि प्यूपल किस तरह से कंस्ट्रिक्ट होता है और किस तरह से डायलेट होता है। Mydriatic क्या होती है, देखिए mydriatic Eye Drops दी जाती हैं उन लोगों को जब जब भी आप, बहुत सारे लोग आप में से गए होंगे आई टेस्टिंग वगैरह कराने, तो उसमें आपकी आंखों में एक तरह की ड्रॉप डाली जाती है और उसके बाद ड्रॉप डालने के बाद कुछ देर बाद आपकी आई टेस्ट की जाती है। वो क्यों किया जाता है, आपकी प्यूपल को डायलेट किया जाता है ताकि जो भी अंदर से जो भी उनको रेटिना वगैरह आपका देखना है वो अच्छे से देख पाए, विजुअली अच्छे से उनको पता चल पाए किस तरह की प्रॉब्लम है। तो उस केस में डाली जाती है mydriatic Eye Drop. अगर हम बात करें miotic Eye Drops की, तो इसमें क्या होता है, जो आपने सुना होगा ग्लूकोमा, जैसे जो ग्लूकोमा के जो पर्सन होते हैं, अगर किसी अगर मेडिकेशन से उनका ग्लूकोमा ठीक नहीं हो रहा है तो उनको इस तरह की miotic Eye Drops दी जाती हैं जिससे कि प्यूपल कंस्ट्रिक्ट हो जाए और जो भी ब्लॉकेज वगैरह आ रही है यहाँ पर उनके आसपास आईज में, वो सारे एंगल्स जो है वो ओपन हो जाएं। तो ये दो तरह की Eye Drops होती हैं, myo-, miotic and mydriatic. I hope थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा आपके माइंड में। Preservative वगैरह जैसे कि अभी हमने बताया, microbial contamination किसी तरह की ना हो हमारे प्रोडक्ट में, आई ड्रॉप में, तो इसीलिए उसमें Preservative मिलाए जाते हैं। कौन कौन से Preservative हैं, इनके नाम आपको याद रखने हैं, benzalkonium chloride, chlor, chlorobutanol, then phenyl mercuric acetate and phenyl mercury nitrate. तो ये सारे बहुत ही कॉमनली यूज़ किए जाने वाले Preservative हैं Eye Drops प्रिपरेशन में।
ना देखिए देखते हैं और क्या किसके बारे में, Sterilization के बारे में। Sterilization क्यों इंपॉर्टेंट होती है पहले ये आपके लिए जाना बहुत ज़रूरी है। हमारी आई जो है देखिए बहुत ही सेंसिटिव पार्ट होता है हमारी बॉडी का, और यहाँ पर Eye drops क्या है देखिए सीधे हमारी आईज में डाली जा रही हैं। तो अगर किसी भी तरह की पैथोजन प्रेजेंट होगा, किसी भी तरह का माइक्रोब प्रेजेंट होगा उस आई ड्रॉप में, तो eye infection, further eye infection हम हमको और ज़्यादा इन्फेक्शन होने के चांस हो जाते हैं। तो इसीलिए Sterilization ये स्टेप जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी तरह की आई ड्रॉप Formulation में। तो आई ड्रॉप को स्टेरिलाइज किया जाता है ऑटोक्लेविंग के थ्रू 121 डिग्री सेल्सियस फॉर 15 मिनट, ये टाइम पीरियड है, या बैक्टीरियल फिल्टर के थ्रू उसको स्टेरिलाइज किया जाता है। किन प्रोडक्ट्स के लिए, जहां पर कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो कि थर्मल डिग्रेडेशन, जो कि अगर हाई हीट की वजह से जो जो डिग्रेड हो सकते हैं, जो ख़राब हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी हमने Preservative अपना डिस्कस किया था प्रीवियस स्लाइड पे, क्लोरब्यूटेनॉल। तो ये क्लोरब्यूटेनॉल जो है ये क्या होता है, हाइड्रोलाइज हो जाता है हाई टेम्परेचर पे, तो दैट इज वाई इसको हम ऑटोक्लेव के थ्रू तो कर नहीं सकते स्टेरिलाइज, तो इसको इसका Sterilization किया जाता है बैक्टीरियल फिल्टर के थ्रू। फिर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर आइसोटोनिसिटी। तो ये बहुत बार हम आपको बता चुके हैं बहुत सारी अपनी वीडियोस में कि कोई भी प्रिपरेशन जो हमारी बॉडी फ्लूइड्स के अंदर जा रही है, जिसको हमारी बॉडी फ्लूइड्स में डाला जाता है, वो है वो आइसोटोनिक ज़रूर होनी चाहिए हमारे बॉडी फ्लूइड्स के साथ। अगर ऐसा नहीं होता है तो डिस्कम्फर्ट कॉज कर सकती है अगर हाइपोटोनिक या हाइपो हाइपरटोनिक प्रिपरेशन है, इसीलिए आइसोटोनिक प्रिपरेशन मस्ट होती है। तो Eye drops को आइसोटोनिक बनाने के लिए सोडियम क्लोराइड 0.9% या बोरिक एसिड 0 1.9% इस कंसंट्रेशन में यूज़ किया जाता है इन दोनों ही चीज़ों को आइसोटोनिक प्रिपरेशन बनाने के लिए। बात करेंगे किसकी, देखिए बफर्स की। तो बफर्स क्यों ज़रूरी होते हैं? अगर प्रॉपर Buffer, प्रॉपर पीएच नहीं होगी हमारी आई ड्रॉप प्रिपरेशन की, तो उसके कारण क्या होगा, एक्टिव Drug जो है वो डिकम्पोज हो सकती है, टूट सकती है, या आप कह सकते हैं ख़राब हो सकती है जो भी इस Formulation में प्रेजेंट है। और टोनोसिटी कंट्रोल करने के लिए भी हमारी जो प्रोडक्ट है उसका प्रॉपर पीएच होना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए क्या Buffer के तौर पर क्या डाला जाता है Eye drops में, boric acid, monobasic sodium phosphate, phosphate, ये दोनों बहुत ही कॉमनली यूज़ किए जाने वाली बफर्स हैं Eye drops के लिए। ना देखिए अगर Viscosity की बात करें तो अ, हमारी प्रिपरेशन की प्रॉपर Viscosity होना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ड्रॉप का साइज़ कितना होगा जब आप उसको डालें तक वो आपकी आई में रहती है, रेसिडेंस इन आई, दोनों ही चीज़ें जो हैं वो डिपेंड करेंगी हमारी आई ड्रॉप की Viscosity पे। बहुत ज़्यादा अगर विस्कस हो गई, यहाँ पर आपको बस एग्जाम्पल के तौर पे समझाया है कि वाटर सबसे कम विस्कस है, फिर ऑलिव जैसे ऑयल वगैरह होते हैं उनकी मीडियम Viscosity है, हनी जो है वो सबसे ज़्यादा विस्कस है, सबसे धीरे वो फ्लो होता है आप कह सकते हैं। तो अगर ज़्यादा विस्कस हो गई Eye drops तो आई में डिस्कम्फर्ट कर सकती हैं, अगर लेस विस्कस हो गई Eye drops तो वो आई में टिकेंगे नहीं ज़्यादा देर, आई से आपकी गिर जाएंगी, तो इसलिए Viscosity प्रॉपर होनी चाहिए। तो Viscosity मेंटेन रखने के लिए क्या मिलाए जाते हैं, methyl cellulose, hydroxy propyl methyl cellulose and polyvinyl alcohol, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं एज अ Viscosity रेगुलेटर। बात करेंगे देखिए Container के, किस तरह के Container होने चाहिए Eye Drops के। तो Eye Drop जो है मोस्टली मल्टी डोज Container में दी जाती हैं। उनकी कैपेसिटी कितनी होती है, फाइव एम एल या टेन एम एल के कंटेनर्स में। और क्या है देखिए, अगर ग्लास Container में इनको दिया जा रहा है, डिस्पेंस किया जा रहा है, तो इस तरह का प्लास्टिक, इस तरह का स्टराइल प्लास्टिक ड्रॉपर दिया जाता है जिसकी मदद से आप अपनी आंखों में ड्रॉप्स को डाल सकते हैं। प्लास्टिक बॉटल जो है मोस्टली प्लास्टिक बॉटल में ही आती है Eye Drops, उनमें इस तरह का बिल्डअप नोजल होता है जिसकी मदद से अपनी आंखों में आप ड्रॉप डाल सकते हैं। Label की अगर बात करें तो Label पे इसके साफ-साफ लिखा होता है not for injection, for external use only. यहाँ पर एक, एक Label भी हम आपको दिखाएंगे Eye Drop का। साफ-साफ आप देख रहे हैं देखिए ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन है, for use in eyes only. तो इस तरह की इंस्ट्रक्शन ज़रूर दी जाती है Eye Drops के Label पे। ना देखिए मेथड ऑफ प्रिपरेशन की अगर बात करें किस तरह से प्रिपेयर की जाती है Eye Drops, तो फोर स्टेजेस में इसको, इसकी प्रिपरेशन की जाती है। जो सबसे पहला स्टेज होता है वो होता है preparation of bactericidal and fungicidal vehicle. तो सबसे पहले व्हीकल प्रिपेयर किया जाता है जिसमें जो Drug बाद में ऐड करनी है। एक्वस या ऑयली व्हीकल दोनों में से किसी भी तरह का व्हीकल यूज़ किया जा सकता है Eye Drops की प्रिपरेशन में। इसमें जो एक्वस व्हीकल जो यूज़ किया जाता है उसमें चांसेस होते हैं कि बैक्टीरियल या फंगल ग्रोथ हो जाए, इसीलिए कुछ किसी तरह के बैक्टीरिसाइडल एजेंट्स जो हैं वो ज़रूर ऐड किए जाते हैं इस तरह के एक्वस व्हीकल में। किस तरह के होते हैं देखिए phenyl mercury nitrate and acetate concentration आपको बताई गई है, बेंजाल्कोनियम क्लोराइड इसकी भी कंसंट्रेशन आपको बताई है, क्लोरहेक्सिडिन एसीटेट। तो इस तरह के ये इस तरह के कुछ बैक्टीरिसाइडल एजेंट्स जो हैं वो ऐड किए जाते हैं एक्वस व्हीकल में। देखिए स्टेज टू में क्या करें, पहले तो हमने देखा अपनी प्रीवियस, प्रीवियस स्लाइड पे कि उन्होंने पहले व्हीकल बनाया है, व्हीकल को प्रिपेयर किया है। फिर इसी व्हीकल में स्टेज टू में क्या करते हैं, मेडिकेशन जो है वो मिलाते हैं। यहाँ पर देखिए देख रहे हैं आप, जो भी Drug है, जिस भी इफेक्ट के लिए Drug को बनाया जा रहा है उसको डिजोल्व किया जाता है Drug को एक्वस व्हीकल में। इस एक्वस व्हीकल में एंटी microbial agent पहले से ही एडेड है, जैसे कि हमने आप, अभी बताया आपको। और इसी स्टेज पे देखिए जब मेडिकेशन को व्हीकल में मिलाया जा रहा है, Drug को व्हीकल में मिलाया जा रहा है, उसी समय जो सारे एडजुवेंट्स होते हैं, एडजुवेंट्स क्या होते हैं, जितने भी Buffer, tonicity regulator, Viscosity regulator, जितनी भी चीज़ें हैं इसी टाइम पे ही मिला दी जाती हैं। इस व्हीकल में क्या क्या मिलाया, देखिए Drug मिलाया, Viscosity regulator, buffers, tonicity regulator, सब कुछ मिला दिया और एक तरह की स्टेबल प्रिपरेशन बना दी जाती है।
ना फिर देखिए स्टेज थ्री देखेंगे। स्टेज थ्री में किया जाता है क्लैरिफिकेशन। क्या किया जाता है देखिए Eye Drops को क्लैरिफाई किया जाता है, उनको पास किया जाता है इस तरह के किससे, मेम्ब्रेन फिल्टर के थ्रू पास किया जाता है जिसका पोर साइज होता है 0.8 माइक्रोमीटर। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके कारण क्या होते हैं, जितने भी बैक्टीरिया अगर किसी तरह का भी रेसिड्यू रह गया है तो वो क्लैरिफाई हो जाता है इसके थ्रू। ये क्लैरिफाइड सॉल्यूशन जो है इसको फिर जल्दी से फाइनल कंटेनर्स में ट्रांसफर कर दिया जाता है, उसको अच्छे से सील कर दिया जाता है ताकि किसी भी तरह की और microbial ग्रोथ, microbial contamination ना हो पाए। लास्ट स्टेज Sterilization. Sterilization में अभी हमने देखा था या तो ऑटोक्लेविंग की जाती है या हीटिंग विद बैक्टीरिसाइड, बैक्टीरिसाइड्स किया जाता है या filtration through bacterial proof filter. तो ये तीन प्रोसेस होती हैं, तीन वेज होती हैं जिससे कि स्टेरिलाइज की जाती हैं Eye Drops और फिर उसके बाद उनको लेबलिंग एंड पैकेजिंग उनकी कर दी जाती है। तो ये सारी स्टेप्स देखिए आई ड्रॉप के मेथड ऑफ प्रिपरेशन की। आई होप आपको समझ में आई होंगी। किसी भी तरह का अगर डाउट है आपके मन में तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। So thanks for watching. Next video में हम देखेंगे pharmaceutics चैप्टर 24.3 जिसमें आई ऑइंटमेंट की Formulation मेथड ऑफ प्रिपरेशन हम डिस्कस करेंगे। सो, बच्चों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह से हमें अपना सपोर्ट दिखाते रहें। अगर कोई भी सवाल है आपके मन में तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं।
ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LearningPharmacy पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।